कोरोना के नीमों की पालना करते हुए बाबा को लगाया धोग साजक ग्रामिनों ने रखे मुस्तेदी एटीवी लाइव नियूज ब्योरो सोगदेव शिंगराजबुरत की रिपोर्ट भादर पदूज को लेकर कोरोना माहमारी के नीमों और काईदों की मद्य नज़र रखते हुए साजक ग्रामिनों की उपस्दिती में आसपास के जात्रों को समाजिक दूरी रखते हुए साइला उफकंड की दूदवा इस्तित मिनी रामदेवरा की नाम से प्रशिद बाबार रामदेव जी के दरबार में आसपास के सरदालू ने बाबा को धोग लगा कर मन्नत मांगी शुबे पांच मिज़े से ही सरदालू का आना जना आरम रहा जो दिन भर आवा गमन जारी रहा यहां के चमतगार वो आस्ता के कारण अधिक तर सरदालू बाबा के दर्शन पैदल आते हैं अलगले गाउं से पैदल यात्रा के रूप में यहां सरदालू की भीड रहती है गाउं के भक्त बताते हैं कि करीब डेट सो साल पेले गाउं के एक समाच से वी को बाबा रामदेुजी ने जाल के पेड़ की नीचे परचा दिया था जिसके बाद दिनों दिन लोगों की आस्ता बढ़ती गई आज इस तिर्थ के प्रती लोगों की आस्ता दिनों दिन बढ़ती जा रही है यहां का शांत वातावरन सहज ही सरदालों को अपनी और आकरशित करता है इसमें ग्रामीनों के स्योग से गौशाला का भी संचालित रहा है इस परिचर में एक सरकारी विद्दैले भी संचालित है यहा है एक सुन्दर भगीचावी है जिसमें होने वाले पक्षियों के कल हर वातावरN को स्वर गूरुमा बनाता है दूस को लेकर बाबारामदेव जी के दरबार में शुबह सही पैदल लोगों का वागमन जारी रहा गुरुवार को दूस के अवसर पर सदालू अने बाबा के दरबार में पहुशकर शिशन वाया